गाइस सिर्फ मेरी बताई हूँ ये दो चीजें रोजाना सोने से पहले अपने चेहरे पर लगा लीजे विदिना वीग यानि सिर्फ एक हफते में आपका चेहरा गोरा और बेदाग हो जाएगा आपके चेहरे पर पिंपल मार्क्स है तो वो भी चले जाएंगे इतना ही नहीं अगर आपके चेहरे पर जाएंगे आपके चेहरे पर एजिंग आने लगी है तो आपके स्किन फॉर्म होती चाहेगी आपके स्किन एकदम अलग से ही क्लियर फील होगी देखिए, complexion चाहे जो भी हो, dark हो या fair हो, लेकिन neatness होनी चाहिए, छोटे-छोटे दाने या बड़े-बड़े दाने, या black head, white head, open post की समस्या, ये सारी problems हमें नहीं होनी चाहिए, right? तो आज का मेना ये रेमेडी, बनाना बहुत असान है, आपके पैसे भी बचाएगा, in fact, जो आप महंगी महंगी क्रीन यूज करते हैं, उससे भी बचेंगे और रिजल्ट बहुत लॉंग टाइम होगा, तो चलिए, जानने तेहें, किन चीजों को मिलाना है, कैसे बनाना है, और कैसे लगाना है, लेकिन उससे पहले, अगर आप मेरे चानल पर नहीं है, तो चानल को सब्स्ट्राइब, वीडियो को लाइक और शेर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए का, इस रेमेडी को बनाने के लिए, सबसे पहले आपको क्या लेना है, एक बाल ले लेना है, आप दो चमश दहीं आटका लीजे, और साथ में एक चमश नीबु कर जूस आटका लीजे, अगर आपको लेमन सूट नहीं करता, तो आप इसमें आलू का रस भी मिला सकते हैं, आपको अगर जाईयों की समस्या है, तो आप नीबु के साथ आलू का रस मिलाएं, इससे आपका ज जादर जुल्दी रिजर्ट मिलेगा, आपकी जाईयां भी दूर हो जाएंगी, और रही अगर स्किन ग्लोइंग की, और अपने स्किन को इतनों क्रिस्तल क्लियर बनाने की, पिग्मेंटेशन हटाने की, जैसे कि आपको स्टार्टिंग में ने बताया है, तो उसके लिए आ और अप्र रिजल्ट तो ऐसा ही ग्लोइंग इफेक्ट आपके फेस पर इंस्टेंट दिखेगा, यह नहीं कि आपने लगाया और कल दिखेगा, पड़सो दिखेगा, इंस्टेंट रिजल्ट आपको देखेगा, बस आपको फॉलो जरूर करना होगा, गाईस तो देखा अपने स्किन को फ्लॉलेस और बेदाग बनाओ, और हाँ, यह मेरा वीडियो पर्टिकुलर गर्ल्स के नहीं, बॉइस के लिए भी है, क्योंकि बॉइस को भी तो हक है, सुन्दर दिखने का, तो दोनों इसको एपलाई कर सकते हैं, हर उमर का विक्ती इसको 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 इसक या अगर आपका बच्चा साथ साल का भी है ना, सेवन इयर्स का, तो भी उसके फेस पर आप इसको लगा सकते हैं, ठीक है, तो चलिए, ऐसे कुछ बहतरीन देखने के लिए मेरे साथ जोड़े रही, मिलते हैं एक्स वीडियो में, बाई, टेक किर इन, स्टे हिल्दी, अगर आपके चेहरे पर जाईया हैं, आपके चेहरे पर एजिंग आने लगी है, तो आपके स्किन फर्म होती चाहेगी, आपके स्किन एकदम अलग से ही क्लियर फील होगी, देखी, कॉंपलेक्शन चाहे जो भी हो, डाक हो या फेर हो, लेकिन नीटनेस होनी चाहिए, छोट जालने तेहें, किन चीजों को मिलाना है, कैसे बनाना है और कैसे लगाना है, लेकिन उससे पहले, अगर आप मेरे चानल पर नहीं है, तो चानल को सब्स्ट्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, इस रेमेडी को बनाने के लिए सब अलुका रस मिलाएं, इससे आपका जादर जुल्दी रिजर्फ मिलेगा, आपकी जाईया बिल्कुल दूर हो जाएंगी, और रही अगर स्किन ग्लोइंग की, और अपने स्किन को इतनों क्रिस्टल क्लियर बनाने की, पिग्मेंटेशन हटाने की, जैसे कि आपको और इसा ही इफएक्ट आपके फेस फेसे इंसेंट गरते हैं, यह नहीं कि अपने लगाई और कल दिखेगा, परसो देखेगा, इंसेंट रिजोल्ट आपको देखेगा, बस आपको फॉलोर कना होगा जो गाई तो देखा आपने इसका इसका भिपोर इन अफ्कु एंड़ K और हां यह मेरा वीडियो पर्टिकूलर गर्ल्स के नहीं बॉइस के लिए है क्योंकि बॉइस को भी तो हक है न सुन्दर दिखने का तो दोनों इसको एप्लाइ कर सकते हैं हर उमर का विक्ति इसको इसको सकते हैं अगर आपकी साथ साल की उमर है या अगर आपका बच्चो इस पर आप इसको लगा सकते हैं ठीक है तो चलिए ऐसी कुछ बहतरीन देखने के लिए मेरे साथ जोड़े रही मिलते है एक्स वीडियो में पाई टेक किर इन स्टेए हिल्दी